नमस्कार, Loud India TV में आपका स्वागत है। आप में से बहुत सारे मेरा नाम जानते हैं, बहुत सारे चेहरा भी जानते हैं, बहुत सारे नहीं भी जानते हैं। उनके लिए मैं बताऊं, मेरा नाम Santosh Bhartiya है और मैं इस समय देश में चर्चा में इसलिए हूं कि जिन 27 लोगों की जासूसी हुई है उसमें कौन शामिल है ये आपको बाद में पता चलेगा या नहीं शामिल है। मैं सारा किस्सा इसलिए बताऊंगा क्योंकि हमारे एडिटर्स ने, जिनके साथ मैं काम करता हूं Loud India TV के, उन लोगों ने कहा कि सारी दुनिया में आपने सारी कहानी बताई, आपने विदेशी अखबारों को बताया, न्यूयॉर्क टाइम्स को बताया, आपने टाइम्स नाउ को बताया, आपने C N N I B N को बताया, हर एक को बताया, हिंदुस्तान के जो चैनल हैं उन सबको बताया, चाहे वो एबीपी हों या न्यूज़ 24 हों या जो भी हों। आपने अपने यहाँ ये कहानी क्यों नहीं बताई? अब मैं उनसे कैसे कहता कि अगर मैं अपने यहाँ सारी कहानी पहले बताता तो लोग ये सोचते कि ये इसको कैश कर रहे हैं, इसलिए मैंने नहीं बताया। आज मैं आपको पूरी कहानी बताने जा रहा हूँ ताकि आप इस पूरे किस्से को समझ सकें, क्योंकि दुनिया में 144 लोगों की सिर्फ जासूसी हुई, जिसमें हिंदुस्तान के शायद 27 लोग शामिल हैं और पत्रकारों में 2 या 3 शामिल हैं, जिनमें से एक मैं हूं भारत से। आप इस प्रोग्राम के अंत में अपना निष्कर्ष निकालिए, अभी तो ये क्या हुआ इसे समझने की कोशिश कीजिए। मेरे पास एक नंबर से, जो बाहर का नंबर है, शायद पहले मैं समझा ये अमेरिका से आया है फ़ोन, लेकिन नहीं, वो कनाडा से आया था, वो नंबर मेरे पास सेव है। और मैंने उस फ़ोन को उठाया नहीं क्योंकि मैं कोशिश करता हूँ कि अनजान फ़ोनों को मैं ना उठाऊँ। उसके थोड़ी देर के रात के करीब पौने नौ बजे के आसपास फ़ोन आया और उसके पंद्रह मिनट के बाद ही मेरे पास एक व्हाट्सएप आया, हेलो संतोष। मैंने उसका जवाब दिया कि हु इज़ दिस। तो वहाँ से एक बड़ा मैसेज आया, व्हाट्सएप मैसेज। जब मैंने कहा हु इज़ दिस, पूछा, उधर से नाम आया, आ, मैं आपको पढ़ के बताता हूँ क्योंकि ये कैनेडियन नेम है, जॉन स्कॉट रेल्टन। 28 अक्टूबर को मेरे पास फ़ोन आया।
डेट है, रात के नौ बजे, और ये मैसेज आया जिस मैसेज में ये लिखा हुआ था कि आपका फ़ोन कई बार हैक हो चुका है, आप शायद प्रॉब्लम में हैं, हम आपकी मदद कर सकते हैं, आप मुझे टाइम बताइए मैं किस समय आपको कॉल करूं या आप मुझे कॉल कीजिए, और उन्होंने अपना नंबर दिया। उसे पढ़ के मेरा दिमाग थोड़ा सा चिंतित हुआ, परेशान हुआ कि ये जासूसी का क्या चक्कर है और हैकिंग क्यों हो रही है, मेरे फ़ोन की क्यों हो रही है। अगले दिन सुबह मेरे पास एक अंग्रेज़ी अखबार की विशेष संवाददाता का फ़ोन आया, लेकिन उसके पहले एक ऑनलाइन पोर्टल चलता है, उसके एडिटर का फ़ोन आया और उन्होंने कहा कि आपका नाम एक जिनकी जासूसी हो रही है उस सूची में आया। अब मैंने तलाशना शुरू किया तो पता चला कि इज़राइल की एक कंपनी है जिसके जो रजिस्टर्ड तो इज़राइल में हुई है, लेकिन उसका मालिक शायद कोई यूएस बेस्ड या यूके बेस्ड व्यक्ति है, यूरोपियन है। कहाँ का है, किस देश का ये नहीं पता, लेकिन ये पता चला कि उसकी मालिकी वहाँ पर है। और उसने एक कंपनी नई बनाई जो एनएसओ जिसका नाम था, जिस जिसका मालिक कोई इजरायली नहीं है, इजराइल में ही सब कुछ हुआ है, लेकिन उसका ऑफिशियल मालिक जैसा मैंने बताया या तो कोई अमेरिकन है या कोई ब्रिटिश ब्रिटिश है। अब मैं चौंका कि ये इजराइल से वहाँ कैसे गया। एनएसओ की इस सारी कहानी सिटीजन्स लैब कैसे पहुँची, सिटीजन्स लैब का और इसका एनएसओ का क्या रिश्ता है, क्या चक्कर है। जहाँ से फ़ोन आया मुझे वार्न किया गया। इसके बाद सारी दुनिया में शोर मच गया और शोर मच गया तो हर चैनल ने, जैसे मैंने आपसे कहा कि उन्होंने इसकी तह में जाने की कोशिश की। और कहानी यही थी कि जब मैंने रेल्टन नाम के सज्जन जो कैनेडियन हैं, जो सिटीजन्स लैब से बोल रहे थे, उनसे मैंने बात नहीं की तो बात बढ़ने लगी। और फिर हिंदुस्तान के अखबारों में भी और हिंदुस्तान के टेलीविज़न चैनलों में भी ये चर्चा शुरू हो गई कि आपने एफआईआर क्यों नहीं लग कराई। हमारे साथ जितने लोग थे उन्होंने इस चर्चा, दरअसल ये चर्चा पूरी की पूरी मोड़ने की कोशिश हुई। मैंने टेलीविज़न, सबसे पहले टेलीविज़न चैनल पे, जिसमें मैं अंग्रेज़ी चैनल पे गया, मैंने सवाल पूछा कि वो कंपनी ये कह रही है, एनएसओ कंपनी ये कह रही है कि हमने एक पेगासस नाम का सॉफ्टवेयर बनाया है और हम इसे सिर्फ सरकारों को बेचते हैं। पेगासस नाम का सॉफ्टवेयर इस कंपनी ने बनाया जो इज़राइल इज़राइल से शुरू हुई कहानी।
इसे हम सिर्फ सरकारों को बेचते हैं। और उसने सरकारों के नाम बताए कि चीन को हमने बेचा, हमने अमेरिका को बेचा, हमने इंग्लैंड को बेचा, आदि आदि आदि, कई नाम बताए। अब मैंने सवाल ये पूछा भारत सरकार से कि भारत सरकार कम से कम सारी कहानी कह रही है, हमने व्हाट्सएप को नोटिस दिया, व्हाट्सएप ने हमको एक कुछ महीने पहले एक एक मेल भेजा था, जो मेल की जिसकी टेक्निकल भाषा थी हम उसको समझे नहीं। हमारे मित्र हैं बिहार आंदोलन के साथी जो आईटी मिनिस्टर हैं, उनसे मैंने पूछा टेलीविज़न पे, आप कम से कम ये तो बता दीजिए कि आपने ये सॉफ्टवेयर नहीं खरीदा है, भारत सरकार ने ये सॉफ्टवेयर नहीं खरीदा है, क्योंकि मेरी समझ में नहीं आया भारत सरकार क्यों सॉफ्टवेयर खरीद रही है और क्यों एक तीसरे देश को जासूसी का जिम्मा सौंप रही है, जबकि उनके पास कम से कम 36 से ज़्यादा जासूसी एजेंसियां हैं भारत के पास। कुछ नाम आपने सुना है, आपने इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी सुना है, आपने सीबीआई सुना है, आपने रॉ सुना है, इसके अलावा मिलिट्री इंटेलिजेंस है। सरकार की अपनी कुल मिला के 36 के आसपास ऐसी खुफिया एजेंसियां हैं जो लोगों की पूरी जासूसी करती हैं, कहाँ गए, क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, किसके साथ बैठे हुए हैं, और जिस तरीके के ऐप्स अवेलेबल हैं वो सब उनके पास हैं। और तब मुझे पता चला कि सरकार इन सारी चीज़ों के ऊपर भी भरोसा नहीं कर रही है। इस सॉफ्टवेयर को ख़रीदने का मतलब, क्योंकि सॉफ्टवेयर हमारे यहाँ ये सब चलाना अभी जानते नहीं हैं, ट्रेनिंग पे हैं, वो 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 उसको विदेशी एजेंसी को, ये जो एनएसओ नाम की कंपनी है, इसको इन्होंने काम सौंपा कि आप, और शायद मैंने सवाल ये भी पूछा कि सूची किसने दी कि किन लोगों के फ़ोन हैक करने हैं, किन की इंफॉर्मेशन लेनी है, लेकिन कोई जवाब नहीं आया। जबकि इन सारे टेलीविज़न के एंकर्स, एडिटर्स मेरी इस बात से सहमत थे कि सरकार ने अगर ये कर नहीं कराया है तो सरकार को फ़ौरन डिनाई करना चाहिए। सरकार ने क्यों डिनाई नहीं किया? और सरकार ने की तरफ से एक और खबर बाहर आई कि हमने नहीं इसको खरीदा, ये कुछ प्राइवेट लोगों ने खरीदा। पेगासस ने उसकी जो सॉफ्टवेयर है उसकी कीमत है छः हज़ार करोड़। छः हज़ार करोड़ रुपए में ये पेगासस बिक रहा है। तो या तो सरकार खरीद सकती है, और भारत के संदर्भ में तो यहाँ दो ही आदमी हैं जो इसको खरीद सकते हैं। आप दोनों देश के बड़े उद्योगपति हैं। मैं अगर नाम लूँ और मैं उनसे माफ़ी के साथ उनका उनका नाम लूँ तो कि अगर गलत है तो आप मुझे माफ़ कर दीजिए, क्योंकि आपने भी सफाई नहीं दी है। अडानी साहब हैं और अंबानी साहब हैं जो 6000 करोड़ रुपए मुस्कुराते हुए फूक सकते हैं।
लेकिन सरकार ने इसके ऊपर कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दी। अब इसका एक एक वाइटल पॉइंट है, वो समझिए। सरकार क्यों नहीं ये डिनाई कर रही, कि ये कह रही है कि हमने इसको नहीं खरीदा? क्योंकि अगर सरकार ये कह देती है कि हमने नहीं खरीदा, तो फिर ये सॉफ्टवेयर अगर इस देश में आया है बिना सरकार की परमिशन के, अनुमति के, तो ये राष्ट्रद्रोह की घटना नहीं है, आतंकवाद की घटना है। राष्ट्र विरोधी काम साबित करना पड़ेगा, आतंकवादी काम है ये। इसका मतलब देश में कुछ ऐसे लोग हैं जो बिना सरकार की अनुमति के इस तरह का सॉफ्टवेयर ला सकते हैं जो पूरे सिस्टम को हैक कर सकता है। इसलिए शायद उन्होंने डिनाई नहीं किया कि दूसरी बहस शुरू हो जाए हो जाएगी। दूसरी तरह की बहस शुरू होने का मतलब है किसी न किसी को आपको पिन पॉइंट करना पड़ेगा। वैसे आतंकवाद की जितनी घटनाएं अभी तक देश में हुई हैं, जिनकी जांच हुई है, ये बहुत अचंभे की बात है कि उनमें से कोई भी केस वर्कआउट नहीं हुआ, कोई भी केस खुला नहीं। यहाँ तक कि पुलवामा पुलवामा जिसने सारे देश में एक एक देश प्रेम की लहर पैदा कर दी, वो किसने कराया, कहाँ से लोग आए, हमारे देश में आए, वर्कआउट नहीं हुआ। ऊपर से जब इंटेलिजेंस एजेंसी ने कहा हमें तो मालूम था कि ये हमारे यहाँ का कोई किसी जगह के लोग हैं, जब आपको इतना मालूम था तो फिर आपने वर्कआउट क्यों नहीं किया? बहरहाल हम उस बहस में भी नहीं जाते। अभी हम पेगासस तक आते हैं जो सारी दुनिया में जासूसी हुई और अपने देश में जासूसी हुई जिसमें मैं उसमें शामिल किया गया। अब मेरा सवाल ये था कि इस देश के इतने महान पत्रकार हैं, रोज़ टेलीविज़न के ऊपर भविष्य की घटनाओं को आ, को प्रिडिक्ट कर देते हैं कि ऐसा ऐसा होने वाला है, ऐसा ऐसा पाकिस्तान में हुआ, ऐसा ऐसा चीन में हुआ, ऐसा ऐसा वहाँ हुआ, ऐसा ऐसा वहाँ हुआ, और हमारे देश के सत्ता के शिखर पुरुष ने उन सारी चीज़ों को मटियामेट और ध्वस्त कर दिया और अपनी बात कही। जिनको ये सब छोटी छोटी चीज़ें मालूम हैं, उन लोगों को क्यों नहीं नेट में लिया गया, क्यों उनकी जासूसी नहीं हुई? उसी तरीके से ये लिस्ट किसने बनाई, मुख्य सवाल किसने उनको दिया, सरकार ने अगर किया तो किसने इसकी अनुमति दी? बहरहाल इन किसी भी सवाल का जवाब नहीं है। और जब ये इस तरीके से मोड़ने की कोशिश की कि ये तो व्हाट्सएप ने किया है और व्हाट्सएप के खिलाफ एक एफआईआर कराई जाए, मैंने सवाल पूछा, जो साथ बैठे लोग थे, एंकर ने भी जवाब नहीं दिया। मैंने सवाल एक ही पूछा, आप कभी थाने गए हैं एफआईआर कराने? मैं आपसे भी पूछता हूँ, अगर आप में से किसी का अनुभव हो कि जब आप थाने में एफआईआर करने जाते हैं तो आपकी क्या हालत होती है। आम लोगों की कहानी नहीं कह रहा हूँ मैं, पत्रकारों की और जो जो सत्ता से जुड़े हुए लोग हैं, जो ताकतवर लोग हैं, उनकी बात कह रहा हूँ। एफआईआर आप नहीं करा सकते, करा ही नहीं सकते। वो लिखेगा ही नहीं, कहेगा एक कागज़ दे जाओ, हम फिर आपको खबर करेंगे, और वो खबर सालों साल नहीं आती। एफआईआर लिखाना एक बड़ी कसरत है, एक बड़ी जंग जीतने जैसा है। इसलिए मैंने कहा कि इसलिए मैंने एफआईआर नहीं लिखाई। लेकिन शायद मुझे लगता है कि रस्म अदायगी के लिए, क्योंकि मेरे एक वकील दोस्त ने मुझे फ़ोन किया कल और कहा कि एफआईआर लिखा दो, नहीं ये अगर तुम्हारा बैंक अकाउंट हैक करके ले गए तो तुमको जो सरकार वादा कर रही है देश के लोगों से कि हम किसी पैसे के ज़िम्मेदार नहीं, आपको हम सिर्फ एक लाख रुपए देंगे, वो एक लाख रुपए भी आपको नहीं मिलेगा। तो मैं उसको ऑनलाइन एफआईआर शायद आज या कल में करवा दूंगा, शायद जो घटना मैं आपको बता रहा हूँ इसको बताते हुए, और जिसमें सारे सबूत देश के अखबारों में ही छपे हैं, देश के टेलीविज़न के प्रोग्राम में आए हैं। कल मेरे पास न्यूयॉर्क टाइम्स से फ़ोन आया और उन्होंने मुझसे पूछा कि आप जर्नलिस्ट हैं, इतने सालों से जर्नलिज्म कर रहे हैं, आपका नाम सारी दुनिया में चल रहा है कि आपका फ़ोन हैक हुआ, जासूसी आपकी हुई, और उन्होंने कहा कि हमने जब आपके बायोडाटा में देखा तो आप कई प्राइम मिनिस्टर के प्राइम मिनिस्टर्स के साथ काम कर चुके हैं। उन्होंने चार प्राइम मिनिस्टर्स के नाम लिए जो सही लिए, वीपी सिंह, चंद्रशेखर, गुजराल साहब और देवेगौड़ा जी, इन सब से मेरा नज़दीक का संबंध था। क्या पहले भी कभी आपके साथ ऐसा हुआ है, आपकी जासूसी हुई है? एक सेकंड को मैं चकराया कि क्या जवाब दूं, पर मेरे दिमाग में आया कि साफ कहना चाहिए। मैंने कहा कभी नहीं हुई, मेरी जासूसी क्यों होती? हाँ, एक जगह मैंने रिएक्शन में ये ज़रूर कहा प्रतिक्रिया देते हुए कि मुझे नाम से और चेहरे से प्रधानमंत्री Modi भी जानते हैं, मुझे देश के रक्षा मंत्री भी जानते हैं राजनाथ सिंह, मुझे अमित शाह जी भी मेरे नाम से परिचित हैं, और एनएसए अजीत डोभाल साहब भी मेरे नाम और चेहरे से परिचित हैं। मैंने ये ज़रूर कहा कि अगर मैं जासूसी के योग्य हूँ, इसका मतलब है कि मैं आ, कुछ ऐसे काम कर रहा हूँ जो देश के हित में नहीं हैं, तो फिर ये चारों भी जिस साख के व्यक्ति हैं, ये चारों भी वही काम कर रहे हैं। मैं इतना पाक साफ हूँ। और यही मैंने न्यूयॉर्क टाइम्स से कहा, मैंने कहा ये मेरे साथ पहली बार हुआ है। मैंने एक जगह ये ज़रूर कहा कि प्रधानमंत्री जी, रक्षा मंत्री जी, शायद गृह मंत्री जी और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार मुझे अच्छी तरह जानते हैं। फिर ये नाम अगर आया है तो क्या इनकी सहमति से आया है? मुझे लग रहा है कि सरकार के भीतर एक सरकार चल रही है जिसका पता इन चारों को नहीं है। इस सरकार के भीतर कुछ लोग हैं जो अपनी मन मर्जी से बहुत कुछ कर रहे हैं, लेकिन जिसका पता कम से कम इन चारों को नहीं चलता, क्योंकि इन चारों को होता और मेरा नाम क्लियर जासूसी की लिस्ट में डालने की बात होती तो मुझे पूरा भरोसा है कि ये चारों उसको कट्टा मारते। बहरहाल आज सवाल सिर्फ ये है कि हमारे देश के अपने लोग, क्या हमारी वैचारिक स्वतंत्रता ख़त्म हो गई है? हम विचार विमर्श नहीं कर सकते, हम कश्मीर के ऊपर नहीं बोल सकते, हम लोगों के दुख, तकलीफ़, दर्द और आंसू के ऊपर नहीं बोल सकते। लोगों की जो अर्थ आर्थिक स्थिति कमज़ोर होती जा रही है, अर्थव्यवस्था कमज़ोर होती जा रही है, बैंक बंद होते जा रहे हैं, इनके ऊपर हमें बहस नहीं करनी चाहिए क्या? मैं अपने साथी टेलीविज़न चैनलों की बात नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि वो तो महान और ऐतिहासिक लोग हैं जिनकी नज़र में सत्ता ही सब कुछ है। सत्ता के किए हुए कामों का क्या असर लोगों के ऊपर पड़ रहा है वो उन्हें दिखाई नहीं देता, वो उसे देखना भी नहीं चाहते। और मैं आपसे कहूँ, शायद वो राजनीतिक तौर पर अनपढ़ हैं, दे आर पॉलिटिकली इलिटरेट, इसलिए उन्हें समझ भी नहीं आता। और पत्रकार का एक काम होता है, चाहे वो टेलीविज़न का पत्रकार हो या प्रिंट का पत्रकार हो, एक ही काम बहुत महत्वपूर्ण है कि सरकार जो करती है उसे लोगों तक पहुंचाना और लोगों के ऊपर उसका क्या असर होता है वो सरकार तक पहुंचाना। ये बुनियादी कामों में से एक ये है। और दूसरा बुनियादी काम है कि हमेशा पत्रकार को कमज़ोर की तरफ से खड़े होकर इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए, सोचना चाहिए। कमज़ोर भी अत्याचार कर सकता है, लेकिन सोचना उसे, वो थ्योरी नहीं, वो अपवाद होते हैं। ज़्यादातर ताकतवर लोग, श्रीमान लोग, सत्ता से जुड़े लोग वही अत्याचार करते हैं, वही कानून का गलत फ़ायदा उठाते हैं। इसलिए पत्रकार का एक दूसरा जो महत्वपूर्ण काम है कि उसको सोचना और इन्वेस्टिगेशन गरीब की तरफ से, कमज़ोर की तरफ से उसकी उसके सोच की शुरुआत होनी चाहिए। लेकिन हमारे यहाँ महान जर्नलिस्ट हैं जो इतिहास में अपना नाम दर्ज कराने के चक्कर में गणेश की मूर्ति की जगह बंदर की मूर्ति बनाने लगे हैं। मैं ये सारी बात आपको इसलिए कह रहा हूँ कि आपको भी सोचना चाहिए। हम जिस माहौल में हैं उस माहौल को बदलने की कोशिश करनी चाहिए, इसलिए बोलना चाहिए और ज़रूर बोलना चाहिए। ऐसा लग रहा है कि बोलने की शुरुआत लोगों के बीच हो चुकी है। जहाँ जहाँ बैठते हैं वहाँ देखते हैं कि लोग अब विषयों के ऊपर बातचीत करते हैं। इसलिए ये पूरा जासूसी कांड जो सारी दुनिया में हुआ, हमारे देश के कितने लोग शामिल हैं, एक आंकड़ा आया है कि 27 लोग हमारे देश के हैं, बाकी विश्व के अलग-अलग देशों के लोग हैं। उन लोगों ने इस सॉफ्टवेयर को ख़रीदा, हमारी सरकार ने अब तक साफ नहीं किया है हमने ख़रीदा या नहीं ख़रीदा। और अगर ये सॉफ्टवेयर किसी आतंकवादी संगठन की तरफ से है और जिस स्मार्टफोन को ये हैक कर रहे हैं एंड्रॉयड के, तो उस फ़ोन का इस्तेमाल गृह मंत्री जी करते हैं, उस फ़ोन का इस्तेमाल प्रधानमंत्री जी करते हैं, उस फ़ोन का इस्तेमाल रक्षा मंत्री जी करते हैं, उस फ़ोन का इस्तेमाल एनएसए करते हैं, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र। और आपको एक चीज़ बताऊं, सेना ने ऑफिशियल एक आज से दो साल पहले एक ऑफिशियल एडवाइजरी जारी की थी कि भारतीय सेना का कोई अफसर स्मार्टफोन इस्तेमाल नहीं करेगा, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं निकला। एक कागज़ का पुर्जा सब जगह जाके रह गया। सेना के हर अफसर के पास, हर सिपाही के पास चीन का बना एंड्रॉयड फ़ोन है। हमारी सारी सूचना चीन के ज़रिए पाकिस्तान के पास जा रही है, चीन के ज़रिए अमेरिका के पास जा रही है, कहाँ जा रही है पता नहीं। लेकिन ये जो पेगासस का केस हुआ है ये बिल्कुल सटीक केस है जिसमें सरकार को जागना चाहिए और ये पता करना चाहिए कि हमारे यहाँ कौन-कौन से ऐसे छेद हैं, छिद्र हैं जिनसे हमारी जासूसी हो रही है। मेरा नाम आ गया, मैं तो आपको फिर दावे के साथ कहता हूँ कि अगर ये फ़ोन, एंड्रॉयड फ़ोन, स्मार्टफोन, ये 90% तो चीन में बनते हैं। चीन पाकिस्तान दोस्त है, हमारी और चीन की दोस्ती तो एक अजीब तरह की दोस्ती है, दिखाने की दोस्ती है, और बाद में हमें वो चमाट भी मार जाते हैं, हम ही ही करके रह जाते हैं जैसे एक कमज़ोर व्यक्ति करता है ताकतवर के सामने। पर भारत सरकार को जागना चाहिए कि उसके यहाँ से जासूसी हो रही है, इंफॉर्मेशन लीक हो रही है और हैक की जा रही है।
कब भारत सरकार जागेगी पता नहीं। शायद आपका सोचना, आपका विचारना, आपका बात करना भारत सरकार को मजबूर करे कि वो उन जगहों को तलाशें जहां से हमारे गुप्त भेद दुश्मनों के पास जा रहे हैं। इतना ही कह सकता हूं। नमस्कार। Loud India TV में फिर हाजिर होंगे एक ऐसे विषय के साथ जिसका संबंध देश की आत्मा से है।